ततिया जिले में समर्दर मुली केंद्रों पर गेहूं करीदी अपने अंतिम चरण पर चल रही है। जिले में चोमतर केंद्रों पर ओफलाइन और ओनलाइन समेथ लगबग एक लाग क्विंटल से अधिक गेहूं कूले में पड़ा है। यानि कहा जाए तो गेहूं उठाव व्यवस्ता में परिवन द्वस्त नजरा रहे हैं। जिसमें खरीदी केंद्र से मचानक भी परिशान ही। ख़बरे तो दिखें की तिया से अनुद्रिजद की एक लिपो। ख़बरे तो जोए बढ़िया हुई है। तो अब सुकी मन्नी में भाव जाजा हो गया है। लोग भावों को पैसे की जरूबर करती है। तो यहां भाव कम है। मन्नी में शाड़े शारा सुरुपए उनको मिल गाए। तो अब भावान समस्य आ रही है। महसम खराब है। तो इंद्रों पर तले में नहूं पड़ा है। परवान समस्य थोड़ी हिकती जुनी है। महसम को देखते हुए सासन उसको बढ़ा है। में था केंद्र पर कतनी के मन्नी खरीद हुआ। मुझाय थे किसान नहीं थाा है। अंच किसान के क्यैं नहीं रहा है। मुझाय स्थिता न म्नी जान रहा है। तरकारी वेश क्या है? तरकारी वेश क्या है? तरकारी वेश 1840 है और मंदिय में 1850 पर चुनाओ के तक्काल बात से बेश हो गई है इस लिए पिजिए मेरों पर गज़्ची अपनी है इस पर उठाव का ठीका किसका हुआ है? उठाव को सिभा कॉर्परेशन है जब से खरीदी चाली हो जाती है तो थाव का अपने आप में एक रहता है थाव का अपने पर उठाव की आता जाता रहा है इसके जिस पिछ्ष्टे हानी ना हो तो इसका जिस उठाव नहीं तो बारिस माने साजाती है तो क्या प्रोभा परता होगा? बारिस से यह बीला हो जाता है तो नुक्सान होता है जिसमें जो किसानों को नुक्सान होता है? जिसमें तो गवर्मेंट का जैसे खर्दा दखा है तो गवर्मेंट का नुक्सान है और किसान का खुले में अपड़ा किसानों का वक्तान उठाओ होने के बाद जब माल जमा हो जाता है, उसके बाद ही होता है।